बारह फरवरी का बैच ऑफलाइन का फुल हो चुका है। ऑनलाइन की बुकिंग चल रही है बारह फरवरी की। आप ऑफलाइन में आना चाहते हैं, बारह मार्च अप्रैल मई की बुकिंग करा सकते हैं, जिसका फ़ीस इक्कीस हज़ार नौ सौ है। रहना खाना नाश्ता टूल किट फ्री है। दोनों में से किसी भी नंबर पर कॉल मैसेज करके आप अपना रजिस्ट्रेशन बुकिंग करा सकते हैं। ऑनलाइन का जो फ़ीस है हमारा छः हज़ार रुपये, जिसमें से कि हम आपको यू एम टी या बोर्नियो फ्री देंगे पूरा, ठीक है। यू एम टी या बोर्नियो फ्री ले सकते हैं। यदि यू एम टी बोर्नियो आपको फ्री नहीं लेना है तो आप जो है चार महीने तक क्लास ले सकते हैं। आपको चार महीने भी क्लास नहीं लेनी है, यू एम टी भी नहीं लेना है, बोर्नियो भी नहीं लेना है, सिर्फ एक महीने का कोर्स करना है, तो आपको सिर्फ तीन हज़ार रुपये पे करने हैं।
आज की क्लास में जानेंगे कि आई यहाँ पे देखिए हमें किसी भी मोबाइल की कोई भी आईसी रिबॉलिंग करनी है, तरीका सबका एक ही है। बस ये पेस्ट होता है इसके अंदर, जो छोटी छोटी देख रहे हैं इसके अंदर बॉलें होती हैं, ये आईसी पे बॉल जो इन्हीं के द्वारा बनाई जाती है। इसके बाद आप यहाँ पे देखेंगे कि ये ये टी एस मतलब तीन सेकंड का फास्ट ड्राई सोल्डर, ठीक है ना। अब यहाँ पे जो है ना यू यूबी है, यूवी मास्क, ये क्या है कि तीन से चार सेकंड में सूख जाता है और मजबूत करना है तो दस सेकंड तक इस पर रख सकते हैं। तो ये होता है हमारा यूवी मास्क। अब इसके साथ में जो है यूवी लाइट जो होती है, यूवी लाइट, कुछ लोग इतना लेट जुड़ रहे हैं फिर कहते हैं क्लास छूट गया। यूवी लाइट जो होता है वो इस तरीके से आपको दिखाई देती है। इसके अंदर से ब्लू कलर की लाइट निकलती है जिससे कि यूवी मास्क को सुखाती है। ये जो ट्वीजर है ये आपके पास में इस तरीके से होना चाहिए और आगे से थोड़ा पतला होना चाहिए जिससे कि हम इसको अच्छे से पकड़ सकें और लगा सकें। यहाँ पे जो एक स्टेंसिल होती है जिससे हम आईसी रिबॉलिंग करते हैं। यहाँ पे एक डिसोल्डर वायर होता है, अच्छी कंपनी का होना चाहिए। और यहाँ पे जो इसके वायर हैं ये काफ़ी पतले होते हैं। डिसोल्डर वायर, इसका काम होता है कि जो आईसी पे मदरबोर्ड पे जो फालतू का जो पेस्ट होता है उसको यहाँ से हटा के अपने ऊपर ले लेता है और उसको क्लीन कर देता है। इसके बाद जो फ्लक्स है यहाँ पे है, ये देखेंगे किस कंपनी का है। देखिए ये किंगवो का पेस्ट है, ये मैकेनिक रिलीफ के भी आते हैं। ये एक अच्छी क्वालिटी के पे-, पेस्ट है जो कि आपके पास में होना चाहिए। सबसे इम्पोर्टेंट है जो आपके टूल्स होते हैं हाई क्वालिटी के अच्छे होने चाहिए, जब ही आप एक अच्छा काम कर पाएंगे। इनके साथ में आपको चाहिए यहाँ पे जिसे कहते हैं हम पेपर। पेपर का मतलब होता है कि आप देख रहे हैं यहाँ पे हम इसको कहते हैं, देखिए जिससे खाना खा के हाथ पहुंचते हैं, चाउमीन बर्गर खा के, तो इसको कहते हैं टिश्यू पेपर या नैपकिन। अलग अलग जगह अलग अलग नाम से जानते हैं। देख रहे हैं आप इसको, देख सकते हैं इसको। अब इसका यूज क्या है, तो यहाँ पे जो आप पीपीटी जो दिखाए थे, यहाँ पे ये जो पीपीटी है ये काफ़ी गीला होता है। जो पीपीटी है ये काफ़ी गीली होती है, इसको सुखाने के लिए हम इसका यूज करेंगे कैसे, सारा प्रैक्टिकल आपको अभी देखना है और अच्छे से समझना है। अभी एक बोर्ड है मेरे पास में, हमें इसकी आईसी निकालनी है। तो सबसे पहले हम इसमें पावर आईसी को निकालेंगे और लगाएंगे, रिवॉल्व करेंगे अच्छे से, क्या क्या सावधानियां बरतनी है, रखनी है। तो हर मोबाइल के अंदर आपको इसी तरीके से ही आईसीओ को निकालना है, रिवॉल्व करना है, लगाना है, ध्यान से, ध्यानपूर्वक। अब यहाँ पे आप देखेंगे जैसे ये आईसी जो है ये पावर आईसी है। अब जो पावर आईसी को जब आप देख रहे हैं इसको हम थोड़ा सा क्लीन कर लेते हैं, ठीक है। देखिए आईसी के ऊपर एक आप नाम देखेंगे जो आपको नाम दिखाई दे रहा है। यदि ये नाम फिर भी आपको नहीं दिखता है तो जो आईसी है एक प्लेन प्लेन है ऊपर से। अब इसके ऊपर जो नाम है ये क्या है, ये गुदा हुआ है। गुदे हुए को कहते हैं इसमें कटिंग करके छापना, छपाई करना, ठीक है। अब जैसा जो पाउडर आता है, पाउडर जो बच्चों के लगाते हैं, कुछ लोग अपने भी लगाते हैं, उस पाउडर को आप इस पर रगड़ेंगे, जब आईसी का नाम दिखाई ना दे तो यहाँ पे नाम उसका दिखाई दे जाएगा, जिससे हमें क्लियर मालूम पड़ जाती है इसका नाम क्या है। जैसे कोई नंबर कटिंग से जाती है, माइक्रोस्कोप पर अच्छे से देख सकते हैं, तो हम इस पर उसको रगड़ देते हैं इसको और अच्छे से देख सकते हैं। अब ये इसलिए बता रहा हूँ, जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं, हम आईसी को निकालने से पहले आईसी के पास जितने भी ये कंपोनेंट हैं, इतने एरिया का अपने मोबाइल के अंदर इसका फोटो खींच लेंगे। क्योंकि होगा क्या, जब आप सीखेंगे, प्रैक्टिस करेंगे खुद से, तो कंपोनेंट को हिल जाता है, टेढ़ा हो जाता है या हो जाता है तो आपको ये पता रहता है कि इसमें कितने कंपोनेंट थे और कहाँ थे, प्लस आईसी कैसे लगी थी। अब इसके ऊपर जो लेयर आप देख रहे हैं, इस आईसी के ऊपर एक पॉइंट है, इस पॉइंट का ध्यान रखेंगे क्रिस्टल की तरफ है। अब कुछ जगह नहीं मिल पाते हैं तो यहाँ पे जैसे आईसी के ऊपर पॉइंट है, यदि आईसी के ऊपर नहीं होता है तो किसी किसी में हम क्या करते हैं, आईसी के ऊपर हल्का सा आप यहाँ पे स्क्रैच लगा देते हैं किसी कोने पे इस तरीके से। जैसे यहाँ पे पॉइंट तो है, मान लो किसी पर नहीं है तो आप हल्का सा इस तरीके से स्क्रैच लगा देते हैं और एक मदरबोर्ड में भी खाली जगह देख के आप कहीं भी इस पर इस तरीके से लगा सकते हैं। अब इससे क्या होगा, हमारे को एक दिशा मिल जाएगी कि आईसी ऐसे लगी थी। तो यहाँ पे स्क्रैच करने से आईसी खराब नहीं होगी, आप इस चीज़ का ध्यान रखें। तो यहाँ पे इनसे जान सकते हैं कि आईसी हमारी कैसे लगी हुई थी इसके अंदर। अब इसके बाद यहाँ से निकालना है, तो आईसी निकालने के लिए हम क्या करेंगे, इसके ऊपर पेस्ट डालेंगे। अब एसएमडी में अभी इस समय जो यूज कर रहा हूँ हॉकी का 122 है और एयर मैंने डेढ़ पे रखी है और टेम्परेचर इसका मैंने साढ़े तीन सौ से थोड़ा सा ऊपर है, पौने चार सौ के करीब। अब इस पर हम थोड़ा सा पेस्ट लगाएंगे पावर आईसी के ऊपर, ठीक है। अब यहाँ पे जब पेस्ट लगाएंगे तो हम इसको ऐसे रखेंगे थोड़ा टेढ़ा, जिससे कि हम जब इसको पकड़ेंगे यहाँ पे तो पकड़ने में दिक्कत ना हो। हम इसको पहले देखेंगे बैलेंस इसमें कहाँ है। अब होता क्या है, जब आप इसको हिट करेंगे यहाँ पे और जब आप इसको उठाते हैं तो चिम देखिए चिमटी ऐसे खुली हुई है। अब मैं इसको दबा रहा हूँ तो ऐसे हो रहा है। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, जब आप इसको उठाते हैं यहाँ से आईसी को, तो थोड़ा जल्दी में या थोड़ा एक्सपर्ट नहीं हो पाते या ध्यान नहीं दे पाते, तो हम इस पे हिट तो लगाते हैं जब आईसी नहीं उठती है और जो साइड कंपोनेंट जो है मेल्ट हो जाते हैं, तो हम इसको पकड़ने की जगह ऐसे चिमटी को छोड़ देते हैं तो इनसे टकरा जाती है। जब इनसे टकराएगी तो क्या होगा, ये कंपोनेंट इधर, ये कंपोनेंट इधर। तो इस चीज़ का अपने चिमटी पर ध्यान देना है कि हमें चिमटी दबा के रखनी है जितनी हमें ज़रूरत है। अब हमें ज़रूरत कितना है इसमें, इतना, तो इसको हम इस तरीके से दबा के रखेंगे, इससे ज़्यादा नहीं, इससे हल्का सा दबा के रखेंगे, फिर ऊपर इसको उठाना है। तो हम इस पर फ्लेक्स लगाते हैं, पेस्ट अच्छे तरीके से लगाना है, बिल्कुल हल्का नहीं लगाएंगे, बिल्कुल कम नहीं लगाएंगे। अब पेस्ट तो हमें लगाना ही है इसमें। अब क्या करेंगे कि एसएमडी मैंने हैंडल उठाया, आप देख सकते हैं यहाँ पे एसएमडी का नोजल है, लेकिन हम अभी आईसी पे हिट नहीं दे रहे। अब आईसी के ऊपर हम पेस्ट लगाएंगे इस तरीके से। पेस्ट लगाने के साथ साथ आपको क्या करना है, आईसी के ऊपर जो पेस्ट है हम इसको थोड़ा इस तरीके से भी कर लेंगे, जिससे कि आईसी के आसपास जो कंपोनेंट है यहाँ भी जाना चाहिए। आस आईसी के आसपास कंपोनेंटों पे पेस्ट जाने से क्या होगा, देखिए इसमें जब कंपोनेंट पे जब पेस्ट चला जाएगा तो इससे क्या होगा कि जो कंपोनेंट थोड़े हिलते हैं ना, डिसबैलेंस हो जाता है, वो हिलना बंद हो जाते हैं, वो हिलेंगे नहीं।
अब आईसी को जब आप हीट करें, इसमें मैं जो बता रहा हूँ उन चीज़ों का ध्यान रखेंगे, तुरंत हीट नहीं करना, हैंडल जो अलग कम से कम 20 सेकंड तक रखेंगे। अब आप इसको हीट करें यहाँ पे। जब आप इसको हीट करेंगे तो क्या ध्यान रखना है, देखिए जो आसपास के कंपोनेंट होते हैं जैसे कॉइल, अब हीट किसको कर रहे हैं हम, आईसी को। आईसी के चारों तरफ आपको थोड़ा सा हैंडल टेढ़ा करके हिलाना है, ठीक है। अभी ये बबल हो रहे हैं, आईसी को हिला के देख सकते हैं, थोड़ा सा साइड से हिलता है या नहीं हिलता। और कंपोनेंटों को देखिए, ये हिला, कॉइल हिली, आईसी को चेक करें, देखिए कॉइल देख रहे हैं ना डांस कैसा कर रही है। अब इसको देखें आप आईसी को, देखिए अभी आईसी का सोल्डर मेल्ट नहीं हुआ है, तो आप आईसी के चारों तरफ हीट दें। देखिए अब आईसी हिली, जब आईसी हिल जाए तो इस तरीके से प्यार से पकड़ के आपको यहाँ से ये उठानी है, ठीक है। अब चिमटी को नहीं छोड़ेंगे और आईसी को भी थोड़ा पकड़ के रखेंगे, क्योंकि आईसी की जो बॉलें हैं, ये जो बॉल आप देख रहे हैं, ये क्या होगा इसके अंदर, देखिए आईसी की जो बॉल है ये सेट हो जाएँगे, लेकिन रिवॉल्व तो हमें करना है। अब क्या हुआ, आप देख रहे हैं यहाँ पे कि आईसी बाहर निकाल दिए, ठीक है। तो पेस्ट जो है यहाँ पे अच्छी क्वालिटी का ही यूज करेंगे सभी लोग, क्योंकि जब आप मदरबोर्ड पर काम करेंगे तो किस लिए, पैसा कमाने के लिए। तो टूल्स के अंदर कोई कंजूसी, कोई लापरवाही नहीं चलेगी इसमें। अच्छा टूल्स होगा तो अच्छा काम करेंगे। अब इसके बाद हमें मदरबोर्ड क्लीन करना है डीसोल्डर वायर से। तो डीसोल्डर वायर से इसे क्लीन करने के लिए क्या करेंगे, जैसे मैं पहले आपको थोड़ा सा दिखा देता हूँ। जैसे आप देख रहे हैं डीसोल्डर वायर है, इसके ऊपर क्या है, सोल्डर लगा हुआ है। तो जिस पर लगा हुआ है उतने एरिया को हम कट कर देंगे कटर से, उतने एरिया को कट कर दिए। अब आपको दिखाता हूँ इसके अंदर जो डीसोल्डर वायर है वो आपको फ्रेश दिखाई देगा। देखिए यहाँ पे देखिए बिल्कुल फ्रेश है, इसके अंदर कोई सोल्डर इस पर नहीं है। अब हम यहाँ पे इसको एकदम क्लीन करेंगे अच्छे से, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा आपको पेस्ट लगाना है। किस पे, बॉल पे, आईसी की जो बॉलें हैं और मदरबोर्ड पे। किस तरीके से, देखिए अभी मदरबोर्ड क्लीन कर रहे हैं, इसी तरीके से आईसी की बॉल क्लीन करेंगे, तो डीसोल्डर वायर पे भी रखेंगे कुछ इस तरीके से, ठीक है। अब डीसोल्डर वायर का काम क्या होता है कि जो फालतू का सोल्डर है वो अपने ऊपर ले लेता है।
देखिए यहाँ पे अब ध्यान क्या रखना है, जब आप आयरन को इस तरीके से जब चलाएँगे इस पे, तो इस तरीके से चाकू वाला आयरन होना चाहिए। अब हम इसको जो है क्लीन करेंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे ध्यान रखेंगे कि जो हमारे जो आईसी में जो मदरबोर्ड में जो कंपोनेंट लगे हैं, आयरन किसी से टच ना हो, ध्यान से। तो पहले डीसोल्डर वायर को आपको यहाँ रखना है और आयरन जब आप यहाँ पे रखेंगे तो देखिए यहाँ पे इसको पकड़ेंगे इस तरीके से, डीसोल्डर वायर को ऐसे दबा देंगे थोड़ा सा, ठीक है। ताकत बिल्कुल नहीं लगानी है, बिल्कुल हल्के हाथ से इस तरीके से, बिल्कुल हल्के हाथ से, ताकत का इसमें बिल्कुल यूज नहीं है। थोड़ी सी आपने ताकत लगाई तो इसके अंदर क्या होगा कि जो हमारे मदरबोर्ड में जो लेयर है वो आपस में शॉर्ट हो जाते हैं, वो जुड़ जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे इसको इस तरीके से किए। अब ज़्यादा इसमें होशियारी नहीं दिखानी है, ओवर कॉन्फिडेंस नहीं दिखाना, प्यार से मदरबोर्ड को घुमा लो इस तरीके से। घुमाने के बाद फिर से ये चारों तरफ से क्लीन करना है, ठीक है, क्योंकि थोड़ी लापरवाही से आपको भारी नुकसान भी हो सकता है इसके अंदर। इस तरीके से बहुत हल्के हाथ से, बहुत हल्के हाथ से आप ऐसे करें इस तरीके से। फिर थोड़ा सा आप इसे घुमाएँ यहाँ पे, बस इतना साफ करना है आपको, ठीक है। और ये ध्यान रखना है कि साफ करने के बाद हमारी जो पॉइंट है, बस किसी के ऊपर बहुत मोटी बॉल ना दिखाई दे। यदि कहीं लगता है कहीं बॉल है तो आप उसको हल्का सा इस तरीके से पकड़ें और बहुत हल्के हाथ से, ताकत का यूज नहीं करना आपको, इसमें बल नहीं लगाना बिल्कुल भी, जरा सा, ठीक है, इतना करेंगे। अब इसको हम करेंगे क्लीन, इसको करते हैं क्लीन ब्रश से। अब ब्रश से इसको क्लीन करते हैं, ये रहा, ये रहा है। अब यहाँ पे डालते हैं थोड़ा सा आईपी, ठीक है। अब आईसी का जब काम करेंगे तो आपको पेट्रोल का इस्तेमाल नहीं करना है, इस पर आपको आईपी डालनी है ओरिजिनल। उससे क्या होगा कि यहाँ पे जितनी भी गंदगी है वो अच्छे से कटिंग करनी है, सारा साफ होना चाहिए अच्छे से, और ब्रश के अंदर भी कोई गंदगी नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ पे आप देखेंगे सारे पॉइंट इस तरीके से दिखाई देंगे अच्छे से।
अब आप एक चीज़ ध्यान से देखें कि यहाँ पे कुछ पॉइंट है, देखिए जो साफ नहीं हुए, ठीक है ना, यहाँ पे साफ नहीं हुए हैं तो इनको फिर से आपको साफ करना है। इनको फिर से साफ करेंगे पेस्ट लगा के। पहले बोर्ड की अच्छे से क्लीनिंग होनी चाहिए, बस ध्यान रखना है कि जितनी सफाई से सावधानी से अच्छे से काम होगा। देखिए अब इसमें सारे पॉइंट हमारे एकदम क्लीन हो चुके हैं। बोर्ड ठंडा होने के बाद मैं आपको आईपी डालना है इसमें। आईपी अच्छी क्वालिटी का यूज करें, क्योंकि पेट्रोल से क्या होता है कि जैसा आप पेट्रोल को उंगली पर डालते हैं थोड़े से सस्ते के चक्कर में, तो उंगली सफ़ेद होती है। इसी तरीके से मदरबोर्ड पे भी थोड़ी सी प्रॉब्लम बनती है और आईसी पे भी। अब यहाँ पे जो है ये हमारा एकदम अच्छे से क्लीन हो चुके हैं, इसकी बॉलें देख सकते हैं, सारी बॉल हैं, कोई बॉल शॉर्ट नहीं है, लेकिन ध्यान रखेंगे। देखिए ध्यान क्या रखना है आपको यहाँ पे मैं बताऊँ। देखिए जैसे आप कुछ लाइनें देख रहे हैं इसके अंदर, मैं दिखा देता हूँ जो चीज़ इंपॉर्टेंट है मैं वो बता रहा हूँ सारी चीज़ें। देखिए यहाँ पे मैंने डाला इस पर, अब आप यहाँ पे देखिए कुछ लाइनें आपको दिखाई दे रही हैं। ये जैसे ये लाइन है पूरा, ये लाइन, अब ये जो लाइन है इस लाइन को जो मैं बता रहा हूँ माउस से दिखा देता हूँ जिससे कि आपको अच्छे से दिखाई दे। जैसे ये लाइन जो आप देख रहे हैं ये पॉइंट है। अब आप इस पर डिसोल्डर वायर घिसेंगे तो क्या होगा ना, बीच में से जो लेयर है ये छूट जाएगी, तो फिर ये इस पर पीपीटी और सोल्डर जो है सब चढ़ जाएगा, तो हमें लगेगा बॉल शॉर्ट हो गई। ये बॉल शॉर्ट नहीं होते, लेकिन दिक्कत कोई नहीं होती है। इससे क्या होता है कि हमें ईवी मास्क बीच में लगाना जरूरी है। क्यों? जब आप इस पर ईवी मास्क नहीं लगाएंगे और आप आईसी रिवॉल्व करके बिठाएंगे और पेस्ट लगाए, तो पेस्ट के जिधर प्रेशर पड़ेगा, ये बॉल जैसे इससे इसकी तरफ आया तो यहाँ से बॉल दोनों खिसक के एक जगह हो सकती है, ये सारी बॉल एक जगह आ सकती है और हो सकता है सही से बैठ भी जाए। लेकिन सावधानी ये रखनी इस पर स्क्रेच ना आए। यदि कहीं आ भी जाते हैं तो आपको इस पर क्या करना है, यहाँ पे यूवी मास्क जरूर लगाना है जो बताए थे यूवी लाइट के साथ। ठीक है, तो इन चीज़ों का विशेष ध्यान रखेंगे सभी। अब ये तो हो गया हमारा इसमें मदरबोर्ड क्लीन। अब करते हैं आईसी क्लीन। तो आईसी क्लीन कैसे करनी है, उसके लिए भी आपको आईसी के ऊपर फ्लेक्स रखना है। जैसे आईसी है, अब आईसी जो देख रहे हैं ना, ये बड़ी नाजुक होती है। ये क्या होता है कि थोड़े से में ही इस पे स्क्रेच आ जाती है। अब कोई आदमी ये नहीं चाहता कि हमारे हाथ से स्क्रेच आया खराब हो, तो आप इस पर बस कोशिश ही तो कर सकते हैं। तो हम इसको यहाँ पे पेस्ट डाल देते हैं इस तरीके से। पेस्ट लगाने के बाद डीसोल्डर वायर से, ठीक है, देख रहे हैं ना आप, इस तरीके से डीसोल्डर वायर से बहुत हल्के हाथ से आपको ये क्लीन करना है। ठीक है, लेकिन आपको ताकत इसमें बिल्कुल भी नहीं लगानी है, जरा सी भी। आईसी के ऊपर जितने भी बॉल हैं वो सारे बॉल आपको बहुत हल्के हाथ से क्लीन करने हैं। नहीं नहीं, इसमें लगा देना। ठीक है, अब जैसा आईसी इधर उधर होती है, दिक्कत होती है, तो आपको पीसीबी स्टैंड एक ऐसा लेना है जिसमें आप आईसी को यहाँ पे इसको बिठा सकें और इसमें फंसा सकते हैं। जैसा मैं आपको दिखा देता हूँ, सारी चीज़ें बता रहा हूँ जो जो परेशानी आपके साथ में होंगी, हर एक पॉइंट। ठीक है, मैं धीमे धीमे आपको इसलिए बता रहा हूँ हर एक स्टेप, क्योंकि एक बार आप देख लेंगे समझ लेंगे तो आपको दोबारा से इसमें परेशानी नहीं होनी चाहिए। इस तरीके से बहुत हल्के हाथ से, ताकत का बिल्कुल यूज इसके अंदर नहीं है। एक या दो बार आईसी के बॉल पर घुमाना है बस। इस तरीके से अभी आईसी क्लीन हो गई। डिसोल्डर वायर से अब इसको आईपी से क्लीन करेंगे, आप आईपी ओरिजिनली रखेंगे। ठीक है, आईसी क्लीन हो चुकी है। थोड़ा सा इसको आप कागज से भी साफ कर सकते हैं। देखिए आईसी हमारा अच्छे से क्लीन हो चुका है सारे बॉल। अब बात करते हैं आईसी को रिवॉल्व करने की। तो इसे रिवॉल्व करने से पहले हम इसके नीचे एक टिश्यू पेपर रखेंगे इस तरीके से, और जो टिश्यू पेपर है इसके ऊपर आपको यहाँ पे आईसी रख देना है।
आईसी रखने के बाद स्टेंसिल को मैच करते हैं, किसमें आती हैं सारी बॉलें। देखिए मैच किस तरीके से करेंगे आप, इसमें देखेंगे बॉल इसमें सारे नहीं दिख रहे, क्योंकि स्टेंसिल का जो भाग है वो थोड़ा तिरछा है और जो बॉल है वो सीधी है। इससे आगे वाले में देखें, नहीं दिखाई दे रहे। इससे आगे वाले में देखें, इसमें भी नहीं आ रही, ठीक है। अब इससे दूसरे में देखते हैं, देखिए इसमें सारे बॉल हमारे को परफेक्ट एक बार में मैच हो गए। इस तरीके से आप आईसी की बॉलों को यहाँ पे मैच करते हैं। अब ध्यान क्या देना है, जैसे जो मैंने पीपीडी बताई थी, अब अब आईसी इतना तो आपको क्लियर करना है कि किसमें आएगा। इसके बाद हम पीपीडी को, जो कागज जो बताए थे अभी आपको टिश्यू पेपर, तो उसमें थोड़ा सा हम पीपीडी लेके उस पर हम सुखा लेंगे। सुखाते किस तरीके से हैं, जैसे आप यहाँ पे देखेंगे कि ये कागज है, इसके ऊपर हम पीपीडी इस तरीके से रख देते हैं, ठीक है ना। पीपीडी यहाँ पे रखे, सुखाने का मतलब है आप इसको दो चार बार इस तरीके से आप इसको दबाएँ, ऐसे, फिर से आप दबाएँ इसे इस तरीके से, इसे दबा दिए। इससे क्या होगा, इसके अंदर जो भी पेस्ट है वो कागज के अंदर चला जाएगा और पीपीडी हमारा एकदम बिल्कुल प्लेन और खाली आपको यहाँ से मिलेगा। तो हम इसको यहाँ से हटा लेते हैं इस तरीके से। अब जो आईसी है इसको यहाँ पे आपको मैच करना है। आईसी यहाँ पे मैच किए, यहाँ पे हम इसकी जो पीपीडी है उसको इस तरीके से रखेंगे और बहुत हल्के हाथ से आपको इसके ऊपर घुमाना है और दो उंगलियों से स्टेंसिल को पकड़ के रखें, हिलनी नहीं चाहिए। बहुत हल्का से, ताकत बिल्कुल भी नहीं लगानी है। हर एक बॉल पर यहाँ पे देखेंगे, हर एक बॉल पर हमारे को पीपीडी चला जाएगा, बहुत हल्के हाथ। इतना करने के बाद ऊपर से इसको हम और क्लीन करेंगे। क्या होगा, वही कागज से इसको हल्के से हाथ से इसको ऐसे साफ करना है। अब जो ट्वीजर जो है चिमटी, जो चिमटी है उससे हम एक साइड में अपनी हथेली रखेंगे जमीन पे, और चिमटी से इस तरीके से आपको इसको पकड़ना है, चिमटी को थोड़ा ऊँचे से, ये इस तरीके से इसको दबाते नहीं है, बस ऐसे पकड़ते हैं जिससे कि इसका डिसबैलेंस ना हो। ठीक है। अब ये पीपीडी जो 183 डिग्री का है, एसएमडी के टेम्परेचर हम 300 पे या 350 पे रखेंगे। तुरंत इस पर हीट नहीं लगाना है, कम से कम 10 सेकंड तक एसएमडी को हीट होने दें। जब 10 सेकंड तक एसएमडी हीट हो जाएगी तो आपको जो है यहाँ पे चिमटी रखना है और बहुत हल्के हाथ से, ताकत नहीं लगानी, लगाओगे तो ऊपर से पीपीडी निकल जाएगी। यहाँ पे इसको ऐसे पकड़ेंगे हल्के हाथ से और इस पर हीट करना स्टार्ट करेंगे और आप देखेंगे यहाँ पे कि इसकी जो बॉलें हैं वो मेल्ट होना स्टार्ट हो जाएँगी। जब सारी बॉलें पिघल जाए, चिमटी नहीं हटानी है, एसएमडी का हैंडल हटाना है बस, सिर्फ एसएमडी का हैंडल हटा दिए। कुछ सेकंड में ठंडा होने पर ये जो है यहाँ पे सारी बॉल अपनी जगह जम जाएगी। अब चिमटी हटा सकते हैं। चिमटी हटाने के बाद यहाँ से हम ये आईसी जो अब इसमें रिवॉल्व हुई, अब पता नहीं क्या खराब है, ठीक है, कह नहीं सकते, एक जरूरी नहीं है कि एक बार में ठीक बने। अब इस पर आईपी डाल के आप इसको बाहर निकालें। आईसी ठंडा होने के बाद आप इस पर आईपी डालें और आप इस पर ब्रुश मार दें। इस तरीके से ब्रुश मारेंगे और आईसी हमारी यहाँ पे बाहर आपको मिल जाएगी निकल के इस तरीके से। तो आईसी हमारी यहाँ पे एकदम अच्छे से रिवॉल्व हो चुकी है। रिवॉल्व होने के बाद क्या होगा कि यहाँ पे आईसी है, अभी इसके ऊपर अभी आपको कुछ नहीं करना। यहाँ पे इस पर आप मदरबोर्ड पर देख रहे हैं ना, जब इसे बिठाएँगे, लेकिन यहाँ पे इसको हम पहले इसको अच्छे से एकदम क्लीन करें इसको, क्योंकि यहाँ पे जो बॉलें हैं वो आईसी में वापस जा सकती हैं, इसको अच्छे से साफ कर लें। अब जो आईसी है, इस आईसी को आपको बिल्कुल अच्छे से ब्रश से क्लीन करना है। यहाँ पे है आईसी बहुत पतली और हल्की होती है, थोड़ा ये चिमटी में से भी भाग जाती है निकल के। इतना किए। अब आईसी के ऊपर क्या करना है, थोड़ा सा एक पॉइंट, थोड़ा सा एक बूंद जैसा आपको बिल्कुल साफ, जिस फ्लेक्स के अंदर कोई गंदगी ना हो, वो थोड़ा सा पेस्ट यहाँ पर रखना है और एसएमडी से इसको हीट करेंगे। हीट इसलिए करेंगे क्योंकि इसके अंदर कोई पॉइंट रहता है कि डिसबैलेंस है या कोई छोटा बड़ा रह गया है, तो वो जो है अपनी जगह पहुँच जाएगा। आईसी को चिमटी से पकड़ लें और इसको हीट करें जब तक इस पे चमक ना आ जाए।
देखिए सारी बॉल चमक चुकी हैं। बस इतना हीट करेंगे और हैंडल को रख देंगे। रखने के बाद हमारे बॉल अब इसमें ठंडे हो जाएँगे। अब आईसी इस समय एकदम अच्छे से रिवॉल्व हो चुकी है कंप्लीट। अब ये मदरबोर्ड पर बिठाने के लिए हम क्या प्रोसेस करें। देखिए अब ये जो देख रहे हैं आप, ये आसान है, लेकिन जब आप अपने हाथ से करेंगे तो थोड़ी मुश्किल होती है उसके अंदर। अब आईसी हमें यहाँ बिठानी है, तो बिठाने के लिए आपको क्या करना है कि हम आईसी का जो लोकेशन था उस लोकेशन के हिसाब से यहाँ पे आईसी को बिठाएँगे। अब यहाँ पे बिठाने से पहले क्या करना है कि थोड़ा सा पेस्ट लेना है आपको, हल्का सा, बिल्कुल हल्का सा उंगली पे, और जहाँ आईसी की जो बॉल है इस पे इस तरीके से आपको लगा देना थोड़ा सा। इससे क्या होगा, आईसी अपनी जगह बनी रहेगी। और आईसी जैसी थी वैसी ही इसके अंदर लगानी है, उल्टा नहीं लगा सकते, फोन शॉर्ट और डेड भी होने के चांस होते हैं। अब आईसी को हम यहाँ पे सेट करेंगे पहले, हीट लगाने से पहले। यहाँ पे इसको सेट किए। अब इसके ऊपर आपको हीट लगानी है एसएमडी से, वही साढ़े तीन सौ के करीब में। और हो सकता है आईसी थोड़ा इधर उधर भी भाग सकती है क्योंकि पेस्ट है नीचे, लेकिन कोशिश की है कि बहुत कम लगाएँ, जिससे कि अब ऐसे पे ना आपको थोड़ा सा इस तरीके से हीट करेंगे, हैंडल बिल्कुल सीधा रख के और चारों तरफ घुमाना है, एक तरफ से हवा ना पड़े इस पर। ठीक है, इतना हीट किए, बस इतना हीट करेंगे। इसके बाद इसके ऊपर थोड़ा सा पेस्ट डालेंगे और आईसी के नीचे भी जाना चाहिए अब पेस्ट, ऊपर भी और नीचे भी, इस तरीके से। अब यहाँ पर पेस्ट लगाने के बाद क्या होगा कि जो आईसी है वो अपनी जगह खुद से बैठेगी। देखिए यहाँ पे हीट करते हैं इसको, दूर से ऊपर से हीट लगाना है।
और आईसी जो है अपनी जगह जाएगी यहाँ पे। ठीक है, अब इस तरीके से आईसी यहाँ पे बैठी। बैठने के बाद जब आप इस पर हिट करते हैं तो आप चिमटी को फाड़ कर रखें एक तरफ से, तो इसको क्या है कि हल्का सा आपको हिला के देख लेना है किनारे से। जब आप इस पे हिट करते हैं हल्का सा हिला के देखना है। देखिए इस तरीके से तो आईसी जो अपना जगह बैठ चुका है कंप्लीट। इस तरीके से आप किसी भी आईसी को रिवॉल्व कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे समय इसलिए लगा है क्योंकि सारे स्टेप आपको बताएँ क्या सावधानियाँ रखनी है क्या, लेकिन गर्म।